पूरी तरह से तबाह हो चुका है यूक्रेन के कई शहर जंग की बेड़ चड़ चुके हैं हजारों लोगों की जान जा चुकी है लेकिन इसके बाद भी जंग किसी अंजाम तक पहुंचती नहीं दिख रही ना तो यूक्रेन रूस के आगे हत्यार डाल रहा है ना ही पुतिन अपना सैन या भ्यान खत्म करने को तयार है इस बीच रूसी सेना ने एक वीडियो जारी किया जिसमें उसके सैनिक डोनेस्क इलाके में जेलेंस्की की सैना पर ताबर तोड गोलियों की बोचार करते दिखाए दिए रूस का दावा है इस हमले में यूक्रेन के 20 सैनिकों की मौत हो गई जबकि दो बखतरबन गाडियों के पर खचे उड़ गए डोनेस्क इलाके में रूसी सेना की तरफ से इस हमले का एक वीडियो भी जारी किया गया जिसमें एक बंकर के अंदर से रूसी सेना के कई जवान यूक्रेन के सैनिकों पर गोलियों की बारिश करते नज़र आये यहीं नहीं रूसी सेना ने रॉकेट लाँचर से भी उन पर हमला बोला वीडियो के एक हिस्से में पुतिन की सेना का एक जवान कंदे पर लॉंचर रखकर रॉकेट डाखता दिखा लेकिन तभी वहाँ एक जूरदार धमाका हुआ धमाके की वज़े से वहाँ धूल का गुबार चा गया बताया गया कि डोनेस्के इस इस इलाके में दोनों देशों की सेनाओं के बीच कई घंटों तक भीशन लडाई चली रूस का दावा है कि इस इलाके से उसकी सेना ने जेलिंस्की के सेनिकों को पीछे धकेल दिया जेलिंस्की के 20 सेनिकों को भी रूस ने मार गिराने का दावा किया तो वहीं यूक्रेन की तरफ से भी रूसी सेना को भारी नुकसान पहुचाने का दावा किया गया वहीं यूक्रेन ने रूस की सेना पर बेहदी घातक थर्माई ट्रेन बम से हमले कारोप लगाया ये बम इतना खतरनाक बता जाता है कि इसकी चपेट में आने वाले लोगों के शरीर का मास और हड़ियां तक पिगल जाती है और तीन महीने से ज़्यादा वक्त से यूकरेन को जुकाने की कोशिशों में जुटे रूस पर इसी बम के इस्तिमाल कारोफ लगाया गया रूसी सेना ने डॉन बास में चल रही जंग में इसका इस्तिमाल किया थर्माइट रेन बम से हमले का एक वीडियो भी सोशल मीडिया पर सामने आया दावा किया गया कि इस वीडियो को यूकरेन के ही एक सैनिक ने रिकॉर्ड किया जिसमें आस्मान से आग बरस्ती नजर आई यूकरेन के मताबिक आग के ये छोटे-छोटे गोले ही थर्माइट रेन बम है जिसे वहाँ के लोगों ने रेन आफ डेथ यानी मौत की बारिश का नाम दिया है और इस भतरनाग बम को ऐसे ही मौत की बारिश नहीं का जा रहा है बलकि इसके इस्तिमाल से होने वाली भीशन तबाही की वज़े से इसे ये नाम दिया गया क्योंकि इस बम की चपेट में आने के बाद मास तो क्या हड़ियां तक बिगल जाती है और ऐसा इसलिए होता है क्योंकि थर्माइट रेन बम का तापमान कुछी सेकेंड में 2400 डिगरी सेल्सियस तक पहुंच जाता है यानि यह इतनी गर्मी पैदा करता है कि स्टील और कॉंक्रीट तक में आसानी से छेद हो जाए थर्माइट रेन बम से बम में मेटल पाउडर और मेटल ऑक्साइड के मिश्रन का इस्तमाल किया जाता है जो एक हलकी सी चिंगारी से भी तेजी से आग पकड़ लेता और वही आग आसमान से शोलों की शक्र में हमला करने वाले इलाके में गिरती है बता जाता है कि इस बम का इस्तमाल दूसरे विश्वयुद में हिटलर की सेना ने किया था और उस वक्त इस बम की वज़े से 25,000 लोगों के मारे जाने का दावा किया गया था और यही वज़े कि इस बम के इस्तमाल पर पूरी तरह से बैन है लेकिन युक्रेन आरोब लगा रहा है कि रूस ने जंग में अब मौत बरसाने वाले इस बम का भी इस्तमाल शुरू कर दिया यही नहीं इस महीने की शुरुआत में भी युक्रेन ने रूस पर एक और बेहत खतरनाक बम से हमले का आरोब लगाया था जिसे फॉस्फरस बम कहते हैं और ये बम भी ठीक धर्माई ट्रेन बम की ही तरह काम करता है युक्रेन ने दावा किया था कि रूसी सेना ने मारियो पुल में इस बम का इस्तमाल किया था तब यूक्रेन की तरफ से अजोफस्ताल स्टील प्लांट पर फॉस्फरस बम से हुए हमले का एक वीडियो भी जारी किया गया था। उधर यूक्रेन ने ब्रिटन से मिले घातक हत्यारों के साथ अपने सैनिकों की ट्रेनिंग का एक वीडियो जारी किया जिसमें उसकी सेना के जवान टार्गेट पर जोरदार फारिंग करते दिखाई दिये। इससे पहले जिलिंस्की की सेना के जवान ब्रिटन से मिली बखतर बन गाड़ी को लेकर उस इलाके में पहुंचे जहां उन्हें ट्रेनिंग लेनी थी। इसके बाद वो उस गाड़ी पर सवार हो गए। कुछ सेनिकों ने हाथों में राइफल लेकर मोर्चा संभाला तो एक सेनिक गाड़ी पर लगी मशीन गन पर तैनात दिखाई दिया। और जैसे ही बखतरबन गाड़ी एक दिशा में तेजी से चली उस पर सवार सेनिकों ने सामने बनाये गए निशानों पर फाइरिंग शुरू कर दी। उतर डोनेस में रूस और यूकरेन के बीच भीशन जंग जारी है जहां रात में भी एक दूसरे पर दोनों तरब के सेनिक जोरदार हमले करते नज़र आए बताया कि डोनेस के जिन इलाकों को यूकरेन ने कब्जे से चुड़ाया वहां रूस ने जम कर मिसाईलें बरसाई जिसकी रौशनी और आवाज दोनों ने रात भर डोनेस के लोगों को खौफ में रखा वहां से आए एक वीडियो में आस्मान में लगातार मिसाईले फायर होती दिखाई दी जिने देखकर ऐसा लगा मानो किसी ने पटाखों में आग लगा दियो रूस के इस हमले का जवाब देते हुए युक्रेन ने भी एक वीडियो जारी किया जिसमें उसका एर डिफेंस सिस्टम रूसी मिसाईलों को हवा में ही मार गिराने के लिए तयार नज़र आया युक्रेन ने आरोब लगाया कि रूस ने जान बूझ कर रात में डूनेस के रहाइशी इलाकों को निशाना बनाया जाना कि युक्रेन ने इन हमलों का जवाब देने में कोई कसर बाकी नहीं छोड़ी उसकी तरफ से जारी वीडियो में कुछ जवान रूस की सेना से आर पार की लड़ाई लड़ते नज़र आए जिसके लिए उन्होंने रूस की दागी मिसाईलों को जमीन से निशाना बनाया वहीं युक्रेन के कई टैंक और बक्तरबंद गाड़ियां भी फॉरण डोनेस्क के उन इलाकों में भेज़ दी गई जहां रूस ने हमले किये रूस से टकर लेने के लिए युक्रेन के सेनिक पूरी तरह मुस्ताइद नज़र आए रूसी पॉच को डोनेस्क में गुसने से रोकने के लिए उनमें कुछ की तेनाती जंगलों में भी की गई इस भी जुरूस ने एक वीडियो जारी किया जिसमें उसके लडाकों विमान सुखोई 25 युक्रेन पर जोरदार हमले करते नज़र आ इसके लिए उसने युक्रेन में मौजूद अपनी सेना के एक बेस कैम का इस्तमाल किया और वहां से जब उसके लडाकों विमानों ने उडान भरी तो सारा आस्मान शोर से भर गया एक कतार में उड़ते दोनों विमानों ने अपने टागेट पर पहुँचते ही मिसाइलों की बारिश शुरू कर दी एक के बाद दूसरे सुखोई ने अपनी मिसाइल पावर दिखाई उसने भी ठीक उसी अंदाज से दुश्मन के ठिकानों पर निशाना सादा और उन्हें तबाह कर दिया यूक्रेन के इलाकों में जबरदस्त बरबादी मचाने के बाद ये दोनों फाइटर जेट अपने बेस कैम बलॉट आए उदर यूक्रेन की तरफ से एक वीडियो जारी किया गया जिसमें उसकी तोपें रूस के सेनिकों पर खहर बरपाने के लिए तयार नज़र आए और उनसे निकलने वाले गोलों ने सुनने वालों के कानों के परदे फाड़ दिये इसे पहले कि तोप से हुए धमाके का शोर थम पाता दूसरा जवान अगले गोले के साथ तैनाद दिखता यूक्रेन ने दवा किया कि उसकी इस यूनिट ने रूसी फौज को कई इलाकों में धूल चटा दी इस वीडियो के जरीए यूक्रेन ने अपने बहादूर सेनिकों की हिम्मत को सलाम किया साथी ये भरोसा जता है कि उसके जवान रूस के इरादों को मिट्टी में मिलाने के लिए हर वक्त तयार है इस बीच रूस के तेवर नरम पढ़ने का नाम नहीं ले रहा है इस बार उसने अमेरिका और उसके साथी देशों को चेतावनी देने के लिए अपनी एक नई हाइपर सॉनिक न्यूक्लियर क्रूज मिसाइल का टेस्ट कर दिया ये पुतिन की वो खास मिसाइल है जिसके बारे में तो का जाता है कि जब परमानों जंग छिडेगी तो पुतिन इसी मिसाइल से ही अमेरिका के शहरों पर वार करेंगे मतलब ऐसा लग रहा है जैसे रूस ये युद्ध यूक्रेन से भी आगे ले जाने की मूड में है क्यूंकि अभी पिछले महीं नहीं उसने अपने सबसे ताकतवर परमानों हत्यार सर्मा को चीडते हुए अपने शिकार की तरफ जाती नजर आई पताया गया कि रूस की जिर्कौन मिसाइल बैरन सागर से करीब 1000 किलोमीटर का सफर तै करके श्वेट सागर में अपने टागट पर जाकर फट पड़ी रूस की इस हाइपरसोनिक परमानों मिसाइल की रफतार 11,265 किलोमीटर प्रति घंटा के करीब है ये स्पीड इतनी जादा है कि एर डिफेंस सिस्टम भी रूस के इस हत्यार का कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे बलकि दावे तो ऐसे हैं कि रूस की इस मिसाइल के लाँच होने की भनक दुश्मन को तब जाकर लगेगी जब वो अपने शिकार का काम तमाम कर चुकी होगी यानि रूस की जिर्कॉन मिसाइल का मुकाबला नामुम्किन होगा इसी वज़े से रूस अपनी इस मिसाइल को अनस्टॉपबल बोलता है मतलब कि ऐसी मिसाइल जो गर एक बार चल गई तो फिर उसे रोकना नामुम्किन है रूस बीते काफी वक्ट से इस मिसाइल के टेस्ट कर रहा है और अब वो पूरे होने के करीब है बलकि खबरें तो ऐसी हैं कि अगले कुछी हफ़तों में रूस अपने जंगी जहाजों पर ये जिर्कॉन हाइपरसॉनिक न्यूक्लियर मिसाइल तैनात करने वाला है उदर रूस ने एक वीडियो जारी किया जिसके साथ उसने यूक्रेन के एक एहम हथ्यार डिपो को तबाह करने का दावा किया हाला कि यूक्रेन का ये ठिकाना कहां था इसकी जानकारी नहीं दी गई लेकिन उस पर रूस के फाइटर जेट और तोपों ने जोरदार कहर बरपाया रूस की तरफ से जारी किये गए वीडियो में उसके सैनिक तोपों को तयार करते नजर आए जिने इशारा मिलते ही वहां हुए धमाकों से पूरा इलाका गुझ उठा रूस ने युकरेन के ठिकाने पर एक-दो नहीं बलकि इतने गोले दागे की गिनना मुश्किल हो गया रूस ने दावा किया कि उसने नकेवल वहां बंबरसाए बलकि मिसाइलों से भी हमला किया युक्रेन की तरफ से ये जानकारी दी गई कि उसका एक हथियार डिपो तबाह हो गया हाला कि उसने रूसी हमले को नहीं बलकि आग लगने को इसके लिए जिम्मेदा ठहरा है उक्रेन ने एक वीडियो जारी किया जिसमें उसके एक सोलर प्लांट पर मिसाइल हमले का दावा किया युक्रेन ने आरोब लगाया कि रूसी ने उसके इस प्लांट पर रात के वक्त हमला किया जिसका एक CCTV वीडियो भी सामने आया वीडियो में सोलर प्लांट पर एक मिसाइल गिरती दिखी जिसके टागेट को छूते ही वहां जोरदार धमाका हुआ युक्रेन ने इस हमले के अलग-अलग एंगल से बनाए वीडियो जारी किये जिसमें सोलर प्लांट पर धमाका होते ही जबरदस चिंगारी उठती दिखी बताया गया कि इस हमले से प्लांट पूरी तरह द्वस्त हो गया रूस की मिसाइल इतनी ताकतवर थी कि जहां ये गिरी वहां कई फीट गहरा गड़ा हो गया इसके अलावा वहां फाइरिंग का दावा भी किया गया जिसकी गवाही सोलर पैनल पर उभरे गोलियों के निशानों ने दी प्रिटिन की न्यूज वेबसाइट मिरर ने दावा किया कि रूस के राष्टपती पुतिन ने अपनी डेथ आर्मी को मोर्चे पर उतार दिया आरोप है कि पुतिन ने यूकरेन के अधिकारियों को ढूंड कर उन्हें खत्म करने के आदेश जारी कर दिये जिसका जिम्मा उनकी खास तुकडी यानि की डेथ आर्मी को सौपा गया जो दुश्मन को ढूंड कर खत्म करने के लिए मशूर है पुतिन की इस खुंखार पोर्स का काम ही दुश्मन को चुन चुन कर उसे मौत के घाट उतारना है न्यूज वेबसाइब मिरर के मताबिक पूरवी यूकरेन में मौजूद अधिकारियों को मौत की नीन सुलाने के लिए पुतिन ने ये खास यूनिट वहां तेनात की जिसे वहां हंट टु किल मिशन यानि धून कर मारने का ओर्डर जारी कर दिया गया डॉन बास पुलिस ने दावा किया कि यूकरेन के अधिकारियों पर 24 सों घंटे नज़र रखी जा रही है ताकि मौका मिलते ही रूस उनका खात्मा कर सके इसी वज़े से उन्हें ज्यादा चौकनना रहने के आदेश जारी किये गए उदर यूकरेन ने एक वीडियो जारी किया जिसमें उसके सैनिक रूस के टैंक को तबाह करते दिखाए दिये यह हमला उसने यूकरेन के जापुरिजिया इलाके में किया जहां उसके जवान रूस के टैंक को बरबाद करते दिखे जारी वीडियो में रूस का टैंक सडग से गुजरता नजर आया जिसमें सवार सैनिक इस बात से बिलकुल बेखबर थे कि वो जिस सडग से जा रहे हैं वहां दुश्मन ने बारूदी सुरंग बिछा रखी है रूस का टैंक जैसे ही बारूदी सुरंग के ऊपर से निकला उसमें एक जोरदार धमाका हुआ जिससे टैंक के परकचे उड़ते नज़र आए यह हमला इतना जोरदार था कि वहां काफी देर आग के साथ धुए का गुबार उड़ता दिखा तस्वीर थोड़ी साफ हुई तो कुछ जवान सड़क किनारे तड़पते भी दिखे युक्रेन ने एक और वीडियो जारी किया जिसमें ऑस्ट्रेलिया की एक बुश मास्टर बख्तर बंगाडी रूस के हमले में तबाह नज़र आई पताया गया कि ये हमला रूस के सैनिकों ने युक्रेन के लुहांस्क में किया जिसमें ऑस्ट्रेलिया से आई बख्तर बंगाडी बुश मास्टर सड़क किनारे बरबाद नज़र आई जिस पर युक्रेन का जंडा लगा हुआ था युक्रेन ने दावा किया कि इस हमले में ऑस्ट्रेलिया के एक नागरिक की भी मौत हो गई जो इसे चला रहा था ये वही बख्तर बंगाडी है जिसे ऑस्ट्रेलिया ने युद्द में मदद के तौर पर युक्रेन को भेजा था पिछले महीने ऐस्टेलिया की संसद में दिये भाशन के दोरान जिलिंसकी ने उससे रूस के खिलाव जंग में मदद के अपील की थी जिसके बाद ऐस्टेलिया के पूर प्रधान मंतरी स्कॉट मौरिसन ने उन्हें साथ देने का आइलान किया था इसके बाद 20 अप्रेल को उस्टेलिया ने 20 बुश मास्टर गारियों का पहلا काफिला सेना के विमान के जरीय यूक्रेन बेजा और इस तरह उस्टेलिया जिलिंसकी को बखतरबन गाडियों की मदद करने वाला पहلا देश बन गया औस्टेलिया की बक्तर्बन गाड़ी बुश मास्टर को बुशी के नाम से जाना जाता है जो खराब रास्टों पर भी तेजी से दोड़ सकती है और सैनिकों को बम धमाकों से बचा सकती है लेकिन रूस के हमले में 20 में एक औस्टलिया एक बुश मास्टर तबाह हो गई इसकी पुष्टी यूक्रेन की सेना ने खुद की हलाकि इन बखतरबंध गाड़ियों को बेहत घातक और ताकतवन माना जाता है जिनका इस्तमाल अफगानिस्तान और इराक युद में अमरीकी सेना ने किया था क्योंकि 11 टन वजन वाली बुष्ट मास्टर बखतरबंध गाड़ी में बैठ कर 10 सेनिक जंग के मैदान में दुष्टमन पर हमला बोल सकते हैं यही नहीं हत्यारों से लेज इन गाड़ियों की मदद से दुष्टमन पर बम भी दागे जा सकते हैं साथी सेनिकों को लैंड माइन से भी ये बचाती हैं और मशीन गंच से दागी गई गोलियां भी इनका कुछ नहीं बिगाड़ पाती है और एक बार तेल का टैंक पुल होने के बाद ये तीन दिन तक जंग के मैदान में मोर्चे पर डटी रह सकती है इस बीच यूकरेन की सेना ने एक वीडियो जारी किया जिसमें आस्मान से मिसाइलें गिरती नज़र आई जेलिंस्की की फॉज ने दावा किया कि उसने इस हमले में रूसी सेना को भारी नुकसान पहुँचाया और जो वीडियो उसकी तरफ से जारी किया गया उसमें एक बखतरबन गाड़ी के पास कुछ सैनिक खड़े नज़र आए दावा किया गया कि ये रूसी सेना के जवान थे जो यूकरेन पर हमले की तयारी कर रहे थे लेकिन इससे पहले कि वो अपने मकसद में कामियाब हो पाते यूकरेन के ड्रोन ने उन्हें ट्रैक कर लिया और इसके बाद उसने आसमान से उन पर एक के बाद एक कई मिसाइलें गराई वहीं जैसे ही मिसाइलें ठिकाने पर गिरी जोरदार धमाका हुआ और देखते ही देखते चारों तरफ दुएं का गुबार चा गया यूकरेन की सेना ने दावा किया कि उसने इस हमले में रूसी फॉज के कई सेन ने ठिकानों को बरबाद कर दिया हलंकि यह हमले किस इलाके में किये गए इसकी जानकारी उसकी तरफ से नहीं दी गए